And welcome back friends to your trading channel Trading with Rohan. दोस्तों, आज मैं सभी लोगों के लिए एक नई स्ट्रेटेजी को लेकर आया हूँ और वो स्ट्रेटेजी आपको स्टॉक में 50% रिटर्न देगी या फिर आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न देगी। अब दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि मल्टी बैगर रिटर्न कैसे दे सकती है कोई स्ट्रेटेजी। तो दोस्तों, ये स्ट्रेटेजी को मैंने खुद इंप्लीमेंट किया है और मैंने खुद यहाँ से 2x या 3x bagger भी स्टॉक को जाते हुए देखा है एंड मैंने खुद इन्वेस्ट किया है। तो दोस्तों, अब इस स्ट्रेटेजी को किस तरह से इंप्लीमेंट करना है वो देखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। यहाँ पे स्मॉल स्मॉल चेंजेस है, अगर आपने कुछ भी मिस कर दिया तो आपको वो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स नहीं आ पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो दोस्तों, अब हमको क्या करना है, इंडिकेटर पे आना है। इंडिकेटर पे आप टाइप करोगे EMA, that is moving average exponential. इसको आपको 3 बार क्लिक करना है, यानी कि देखिए यहाँ पे 3 बार ये ऐड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे ऐड हो चुका है, तो दोस्तों अब हम क्या करने वाले, अब हम यहाँ पे चेंजेस करने वाले। तो पहला जो 9 है उसको हम कर देंगे 50 EMA, हम कलर वही रखेंगे ब्लू। सेकंड जो 9 है उसको हम कर देंगे 100, ठीक है। यहाँ पे कलर चेंज कर देंगे, हम इसको कलर मार्क कर देंगे ग्रीन, ठीक है। एंड थर्ड वन इज 200। तो यहाँ पे हमने 50, 100 एंड 200 लिया, इसको कलर कर देंगे ब्लैक। अब देखिए दोस्तों, हमारा EMA प्लॉट हो चुका है। अब इसमें हम कोई एक स्टॉक में देखेंगे कि एंट्री किस तरह से बन रही है और हमारे एग्जिट किस तरह से होगी, और इसमें हमको क्या टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगी ताकि हमको एक अच्छा खासा पता लगे कि स्टॉक में मूव आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक है। अभी मैं कोई भी एग्जाम्पल के तौर पे चलिए विप्रो ले लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, विप्रो में किस तरह से ट्रेड बनता हुआ दिखा। अब मैं डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पे देख रहा हूँ। तो दोस्तों अभी हम एंट्री की बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसमें एंट्री किस तरह से होगी। देखिए फ्रेंड, अगर आपको यहाँ पे दिख रहा है तो देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे एक क्रॉस ओवर हो रहा है। यहाँ पे देखिए एक ब्लू लाइन ने ग्रीन लाइन को क्रॉस किया, यानी कि 50 ने 100 को क्रॉस किया है, then again 50 ने 200 को भी क्रॉस किया है। तो देखिए 50 200 को भी क्रॉस कर रहा है। तो हमारी एंट्री कब होगी? तो देखिए ये पहला वाला इस तरह से क्रॉस हो रहा है, सेकंड वाला इस तरह से एंड थर्ड वाला कुछ इस तरह से। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो ये क्रॉस हो रहा है, this is called 50, okay, then this is called 100 और लास्ट में आता है आपका 200।
तो दोस्तों जब भी, भी इस तरह का क्रॉस ओवर होता है 200 एंड 100 को 50 moving average को क्रॉस कर रहा है, तब हम इसमें अपनी एंट्री बनाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये कैंडल यहाँ पे हमारी एंट्री बनती हुई दिख रही है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एंट्री बना लेनी है और जब कभी भी इस तरह का मूव आता है, यानी कि जब भी प्राइस 50 मूव के अपसाइड ट्राई कर रहा है जाने की, देन हम वहां पे भी एक स्मॉल क्वांटिटी में एंट्री कर सकते हैं। दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जब कभी भी इस तरह का क्रॉस ओवर हो तो प्राइस को अपसाइड ही रहना है। अगर प्राइस नीचे आ जाता है तो हम स्मॉल क्वांटिटीज को ही होल्ड करेंगे, हम और क्वांटिटीज ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि प्राइस अभी 50, 100 एंड 200 को क्रॉस कर चुका है, बट मोमेंटम अभी भी नहीं आ रहा है, तो हम इसमें ज़्यादा क्वांटिटीज नहीं ऐड करेंगे। और जिस तरह से प्राइस अपसाइड मूव जा, जाएगा तब हम और भी क्वांटिटीज को इंक्रीज कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं सब सभी के सभी मूविंग एवरेजेस, आप देख सकते हैं सबके सभी मूविंग एवरेजेस नियर बाय आ चुके थे। अब देखिए ये एक्सपांड हो रहे हैं, यानी कि एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। जैसे दूर जाएंगे ना तो दोस्तों प्राइस भी उस तरह से मूव करेगा, यानी कि जिस तरह से इस तरह से दूर होते हुए गए ना, तब ये बहुत ही ज़्यादा मोमेंटम में आ जाएगा। देखिए एंड यहाँ से देखिए दोस्तों स्टॉक ने 235 के लेवल से देखिए एक बड़ी रैली दी है, ऑलमोस्ट टू एक्स बैगर हो चुका है एंड 740 तक भी हाई गया है। तो 250 के अराउंड से 740 के अराउंड गया है, यानी कि ये थ्री एक्स बैगर हो गया दोस्तों। अब देखिए क्या हो रहा है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे जब 50 moving average, अब देखिए EMA जब इसको क्रॉस कर रहा है तीनों को, तो देखिए स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में जा रहा है। तो यहाँ पे 50 moving average है, ये 100 है और ये 200 है। तो जब 50 इसको इस तरह से क्रॉस कर रहा है यहाँ पे और यहाँ पे, तो हम अपनी थोड़ी बहुत क्वांटिटीज को यहाँ पे सेल कर देंगे एंड रिमेनिंग क्वांटिटीज को यहाँ पे आपको सेल कर देना है। क्योंकि देखिए दोस्तों हमने जो पोजीशन ली थी ऑन क्रॉस ओवर पे, तो अभी क्रॉस डाउन पे हमको हमारी पोजीशन को एग्जिट करना है। तो देखिए दोस्तों जब क्रॉस डाउन हुआ उसके बाद देखिए स्टॉक ने काफ़ी बड़ा फॉल दिया है, यानी कि 587 से लेके ये सीधा 394 के अराउंड तक आ चुका है एंड इसने लो बनाया 380 या 70 के अराउंड का। अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है इसमें, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब देखिए यहाँ पे देखिए इस तरह से फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये अब ये ऊपर जाने के लिए रेडी हो सकता है। अभी देखिए प्राइस कम से कम इसको ट्राई कर रहा है टेस्ट करने का। देखिए यहाँ पे टेस्ट किया, then again test, then again test. अब यहाँ पे 100 को टेस्ट कर रहा है, अब ये शायद 100 को क्रॉस करेगा तो ये 50 नीचे से इस तरह से क्रॉस ओवर देगा, तो ये 50 है।
तो जब इस तरह से क्रॉसओवर देगा तो हम थोड़ी बहुत क्वांटिटीज़ को यहाँ पे बाय करेंगे, थोड़ी बहुत क्वांटिटीज़ हम यहाँ पे बाय करेंगे। तो अभी हम ट्रेड देखें तो हमने थोड़ी बहुत क्वांटिटीज़ को ऐड करना स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पे ये क्रॉस ओवर दे रहा है एंड then again यहाँ पे छोटा सा रेजिस्टेंस दे रहा है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे उसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है ऑन 100 मूविंग 100 EMA। अब देखिए यहाँ पे भी एक छोटा सा हल्का सा रेजिस्टेंस मिलेगा जब ये 200 को क्रॉस करेगा। तो जब कभी भी इस तरह की पोजीशन आती है तो हमको थोड़ी बहुत क्वांटिटीज ऐड करनी है। तो देखिए एक एग्जाम्पल था, देखिए यहाँ से टू एक्स बैगर हुआ। अब और, और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं जहाँ पे आप ये ट्राई कर सकते हो। देखिए यहाँ पे अभी हम टाटा एलेक्सी में आते हैं। देखिए दोस्तों टाटा एलेक्सी में बहुत ही बड़ी रैली थी, this was one of the biggest rally. आप देखिए यहाँ से चार्ट पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए सब लाइंस एक साथ हो गई थी। जब देखिए जब सब लाइन एक साथ हो गई थी एंड then देखिए ये एक दूसरे से दूर जा रही है, तब एक बहुत बड़ी रैली आई है, बहुत बड़ी रैली। सो ऑलमोस्ट ये टेन टाइम्स हो चुका है जो प्राइस से क्रॉस ओवर हुआ था। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है, ये अच्छा स्टॉक है बट देखिए यहाँ पे क्रॉस डाउन हो चुका है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्रॉस डाउन था और यहाँ पे सेकंड क्रॉस डाउन हुआ है। जैसे क्रॉस डाउन हुआ है स्टॉक ऑलमोस्ट बहुत ही ज़्यादा 50% या 40% के अराउंड ऑलमोस्ट गिर चुका है। तो हमको ये एक अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे जब कभी भी इस blue line that is 50 EMA को क्रॉस करेगा हमको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटीज को ऐड करते जाना है, क्योंकि स्टॉक अच्छा है, ऑलमोस्ट अच्छा रैली दे दिया था, इसके लिए यहाँ पे इसमें गिरावट आई है। अब दोस्तों और एक स्टॉक है यहाँ पे बजाज फिनसर्व। आप देख सकते हैं फिनसर्व में क्या हुआ है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आप देखिए फिनसर्व में देखिए जिस तरह से इसको क्रॉस किया यहाँ पे ये देख सकते हैं, यहाँ पे क्रॉस ओवर लाइन है और देखिए यहाँ पे प्राइस है 1580 रुपीज। जैसे 1580 के अबाव देखे ये ऑलमोस्ट हमको 20% के अराउंड ज़्यादा रिटर्न्स दे रहा है अभी। अब देखिए दोस्तों रिटर्न्स देने का इसने एक डिप लगाई और आप देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इसने ऑलरेडी यहाँ पे क्रॉस कर दिया एंड अगेन यहाँ पे क्रॉस ओवर बनता हुआ दिख रहा है and stock is trading at 1383। तो दोस्तों स्टॉक बहुत ही अच्छा है फिनसर्व, बट एक यहाँ पे एक शार्प फॉल आया है जिसकी वजह से स्टॉक ने एक बड़ा सा डिप लिया है। तो अभी हमें इसमें अपॉर्चुनिटी देखनी है। अगर ये स्टॉक यहाँ से बाउंस करता है एंड 50 EMA and 100 EMA को क्रॉस करता है तो हम इसमें अपनी पोजीशंस बनाएंगे बेस्ड ऑन द इंडिकेशंस. हमको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को भी देखते हुए ट्रेड करना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यहां से कुछ नया सीखने मिला है, इन्वेस्टमेंट सीखने मिला है। तो अभी आप ये सब भी स्टॉक्स में आप देख सकते हैं कि कई कई स्टॉक्स में रैली है, कई कई स्टॉक्स में डिप आ रहा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए एक अगेन रैली थी, देन अगेन डिप आ रहा है। आप देख सकते हैं इन्फी, इन्फी भी एक बहुत ही अच्छा स्टॉक है। देखिए दोस्तों उसने भी इसी तरह का मूव दिया है अभी। तो देखिए प्राइस में एक बड़ी गिरावट आई है।
तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स है, एच सी एल टेक है, देखिए एच सी एल टेक भी देखिए बहुत ही अच्छा सपोर्ट दे रहा है। देखिए यहाँ पे क्रॉस डाउन होने के बाद देखिए रैली नहीं मिली, बट देखिए जैसे क्रॉस अप कर रहा है तो देखिए एक बड़ी सी रैली आई है। अब यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे हैं, कंसोलिडेट के बाद हम एक अच्छी खासी रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर ये लेवल्स को क्रॉस करता है तो। तो दोस्तों आपको सिंपल स्ट्रेटजी है, EMA लगाना है, क्रॉस डाउन पे आपको एग्जिट करना है एंड क्रॉस अबव पे आपको एंट्री अपनी पोजीशन धीरे धीरे बनानी है अच्छे स्टॉक्स में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको यहाँ से और भी नए नए लर्निंग वीडियोस आपको दे सकूँ। तो दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक शेयर करें ताकि वो लोग भी इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करें एंड वो लोग भी प्रॉफिट कर पाएँ। Thank you friends for watching Trading with Rohan.